आपके लाए हैं haloalkanes and haloarenes के लिए मस्ट do PYQs जो कि आपको जरूर करके जाने चाहिए NEET 2024 के लिए। पहला क्वेश्चन है the following compound would be classified as, तो NEET 2023 में हमसे पूछा था। ऑप्शन है allylic halide, benzylic halide, vinylic halide और अराइल हैलाइड। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे कि आपका साइड में क्या है, डबल बॉन्ड है, तो साइड में डबल बॉन्ड को हम क्या कहते हैं, अलाइलिक हैलाइड। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। विनाइलिक में जैसे ये C C C L C L ऐसे लगा है तो ये आपका विनाइलिक। बेंजाइलिक और आर एल तो आप जानते हैं बेंजीन की रिंग के साथ लगा हो, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है NEET 2023 का the correct order for the rate of alpha beta dehydrohalogenation for the following compounds is. और आपको यहाँ पर दो, दोस्तों दिया हुआ ये कंपाउंड, ये कंपाउंड और ये, ये कंपाउंड। तो दोस्तों अल्फा बीटा एलिमिनेशन होता क्या है, तो दोस्तों इसमें क्या होता है, ये प्रपोर्शनल होता है कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी पर। इसमें हाइड्रोजन और हेलोजन जो है वो अलग हो जाते हैं और डबल बॉन्ड बन जाता है। तो दोस्तों इसमें क्या है, ये यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज बनेगा तो ये दोस्तों एलाइलिक बनेगा, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आएगा तो दोस्तों ये वन डिग्री बनेगा, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आएगा तो ये टू डिग्री बनेगा। आप जानते हैं दोस्तों जो अलाइलिक होता है वो आपके टू डिग्री से स्टेबल होता है और जो टू डिग्री होता है वो वन डिग्री से स्टेबल होता है। तो सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन है, वन, उसके बाद आपका स्टेबल है थ्री, उसके बाद टू, तो वन थ्री टू, तो ये आपका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है a reaction among the following that that can generate isonitriles as major product. तो NEET 2023 में हमसे ये, ये पूछा, R X plus H C N, R X plus A G C N, R X plus K C N और R X plus N A C N, सबको हमने दिया है एच टू ओ और C two H five O H. तो दोस्तों इसमें क्या होगा, आइसोनाइट्राइल्स, इसमें हमने एच टू ओ और C two H five O H दिया है। तो, तो, तो दोस्तों H C N, K C N और एन ए सी एन, तो दोस्तों ये क्या है, H C N, K C N और एन ए सी एन। तो इनमें क्या होता है दोस्तों, आयनिक बॉन्ड होता है, यानी कि ये टूट के दोस्तों यहाँ का जो कार्बन है वो आपका जाके अटैक कर सकता है। लेकिन ए जी सी एन में अगर आप बात करें तो स्यूडो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन होती है, इसीलिए दोस्तों ए जी और सी का बॉन्ड टूटता नहीं है। तो एन जो है दोस्तों अटैक करता है और बनाता है दोस्तों आइसोसाइनाइड या फिर आइसोनाइट्राइल। तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा, आइसोनाइट्राइल वो बनाएगा ओनली बी, तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, NEET 2023 का ये क्वेश्चन है, identify X in the following reaction. तो दोस्तों इसमें क्या है, सबसे पहले है ये आपको एक बेंजीन की रिंग दी गई है, बेंजीन की रिंग मान लीजिए ये है, और इसमें आपको यहाँ पर बी आर लगा है, उसके बाद यहाँ पर सी एल लगा है। तो दोस्तों इसको आपने रिएक्ट करवाया M G in the presence of dry ether. तो दोस्तों M G in the presence of dry ether में क्या, क्या ग्रिग्नार्ड आपका रिएजेंट बनेगा जिसमें एक हेलोजन यहाँ से निकल जाएगा। तो दोस्तों कौन निकलेगा, आप जानते हैं बी आर माइनस की निकलने की टेंडेंसी ज़्यादा होती है, तो यहाँ से दोस्तों निकलेगा दोस्तों minus M G बी आर और वो बचेगा सी एल। तो दोस्तों फिर ये यहाँ पर आपका सी एल बच जाएगा। तो अब यहाँ पर आपका सी एल बचा और इससे जब आप डी टू ओ से रिएक्शन करवाएंगे तो, तो दोस्तों यहीं पर आपका डी भी लगकर आ जाएगा, ड्यूटेरेशन आपका हो जाएगा। तो सी एल और डी लगे रहेंगे तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, NEET 2022 का ये क्वेश्चन है, which of the following is suitable to synthesize chlorobenzene. तो दोस्तों आप क्लोरोबेंजीन कैसे बनाएंगे? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा benzene in the presence of C L two anhydrous F C L three की प्रेजेंस में। तो आप ये तो रिएक्शन तो आप जानते ही होंगे कि बेंजीन, तो यहाँ पर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होने के बाद बनता है आप, आपका क्लोरोबेंजीन और एच सी एल। तो ये यहाँ, यहाँ पर सी एल लग जाएगा, तो ये आपका ऑप्शन करेक्ट हो, हो जाएगा दोस्तों बी। बाकी आप जब रिएक्शन करवाएंगे तो आपको क्लोरोबेंजीन दोस्तों नहीं मिलेगा, सबसे ज़्यादा सूटेबल आपका है बी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, NEET 2022 का the identify the statement that is incorrect regarding chirality. तो दोस्तों इसमें ऑप्शन दिया हुआ है, पहला racemic mixture shows zero optical rotation, तो ये दोस्तों सही बात है। आर एस जो है दोनों अगर एक साथ हो, होंगे तो जो रिजल्ट रोटेशन होगा वो आपका जीरो होगा, तो यह आपका ट्रू स्टेटमेंट है। S N one reaction yield a one raise to one mixture of both isomers, तो ये भी दोस्तों कई हद तक सही बात है। आर एस जो है लगभग बराबर ही बनते हैं एस एन वन रिएक्शन में। सी ऑप्शन है the product obtained by S N two reaction of haloalkane having chirality at reactive site shows the inversion of configuration, तो ये भी दोस्तों सही स्टेटमेंट है। एस एन टू रिएक्शन में दोस्तों इन्वर्जन हो जाता है, आर का एस, एस का आर हो, हो जाता है। लेकिन दोस्तों डी आपका गलत है, इसमें कहा गया enantiomers are superimposable mirror image, लेकिन दोस्तों सही होता है कि नॉन सुपर इम्पोजेबल ये हो, होती हैं। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा क्योंकि आपको करेक्ट स्टेटमेंट नहीं बताना था, इनकरेक्ट बताना था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों NEET 2022 का, इसमें आपको रिएक्शन दिए गए हैं, आपको बताना है सही रिएक्शन कौन सा है। तो दोस्तों ये जो रिएक्शन है ये आपका सही है क्योंकि दोस्तों इसको आप कहते हैं फिटिग रिएक्शन, बहुत ही इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शन भी है। इसमें क्या है, अराइल हैलाइड जो है अगर आप उनके दो मोल लेते हैं ड्राई ईथर और एन ए के प्रेजेंस में, तो फिर यहाँ से दोस्तों two moles of N A B R निकल कर ये आपका बाईफिनाइल बनकर आ जाता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, बी जो रिएक्शन है आपका सही है इस क्वेश्चन में। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है the product formed in the following reaction sequence is C H three C H two C double bond C H two. सबसे पहले H B R benzoyl peroxide and heating और एल्कोहलिक के ओ एच। तो दोस्तों ये हमको दिया हुआ है C H three C H two C double bond C H two और साथ में दोस्तों एच लगा हुआ है। तो सबसे पहले दोस्तों बेंजाइल पेरोक्साइड, तो दोस्तों पेरोक्साइड जब आप लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पर कौन सा रूल फॉलो होता है, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल, यानी कि जहाँ पर ज़्यादा हाइड्रोजन है वहाँ पर दोस्तों आपका लग जाएगा ब्रोमीन। तो C H three C H two और यहाँ पर डबल बॉन्ड खुल जाएगा, जहाँ कम हाइड्रोजन है वहाँ आपका हाइड्रोजन लगेगा और इससे दोस्तों आपका लग जाएगा C H two B R. इसके बाद दोस्तों इसी का हमने रिएक्शन करवाना है एल्कोहलिक के ओ एच के प्रेजेंस में यहाँ, और हम दोस्तों हीटिंग भी करवा रहे हैं। तो दोस्तों ऐसे में क्या होगा, यहाँ पर फिर से दोस्तों एलिमिनेशन रिएक्शन हो जाएगा और ये जो एच बी आर है यहाँ से चले जाएगा। तो C H two C H double bond C H two ये आपका बनकर चले जाएगा। यहाँ पर दोस्तों एच बी आर जो है आपका एलिमिनेट हो जाएगा। तो आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर फिर से एलिमिनेशन हो जाएगा एडिशन के बाद, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है predict the order of reactivity of the four isomers towards S N two reaction. तो NEET 2022 का ये क्वेश्चन है। तो दोस्तों एस एन टू रिएक्शन दोस्तों सबसे ज़्यादा देते हैं वन डिग्री। तो दोस्तों सबसे पहले हमको वन डिग्री पहचानना होगा। तो ये दोस्तों आपका सी एच टू के बाद सी एल है, तो ये आपका वन डिग्री है। ये तो आपका दोस्तों टू डिग्री हो गया, सी एच के बाद बीच में सी एल है, इसकी ये आपका C H two C L है, तो ये आपका वन डिग्री है। और उसके बाद है सी एच थ्री, तो ये तो आपका दोस्तों थ्री डिग्री है। उसके बाद दोस्तों आप क्या देखते हैं, आप देखते हैं स्टेरिक हिंड्रेंस। तो दोस्तों स्टेरिक हिंड्रेंस जो है दोस्तों इसमें सबसे आपको ज़्यादा देखने को मिल रहा है, इसमें थोड़ा कम ही स्टेरिक हिंड्रेंस आपको देखने को मिल रहा है, तो इसका सबसे ज़्यादा रिएक्शन होगा। तो, तो पहले होगा वन, उसके बाद होगा थ्री, उसके बाद होगा टू, उसके बाद होगा फोर। थ्री डिग्री दोस्तों बिल्कुल ही नहीं देते हैं इस रिएक्शन को, तो डी ऑप्शन, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the incorrect method for the synthesis of alkenes is. तो ये NEET 2022 का ये क्वेश्चन है। Para treatment of alkynes with N A in liquid N S three. तो ये दोस्तों यह आपका ब्रिज रिडक्शन कहलाता है। इसमें तो एल्काइन जो है वो एल्कीन में कन्वर्ट हो जाता है, ये तो आप जानते होंगे। Heating alkyl halides with alcoholic K O H, तो दोस्तों यहाँ पर एलिमिनेशन रिएक्शन हो जाता है, तो इससे भी आपका एल्कीन बन जाता है, तो इससे भी आप बना सकते हैं। इसके बाद है treating alkyl halides in aqueous K O H solution. तो दोस्तों ये आपका गलत स्टेटमेंट हो जाएगा। एल्काइल हैलाइड मान लीजिए आर एस को आपने लिया, के ओ एच से आप, आपको ओ एच माइनस मिल गया, तो फिर अगर आप ऐसा लिख दिए तो, तो फिर दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन हो जाता है और यहाँ से के एक्स भी निकल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों एल्कीन आपका नहीं बनता है, तो इसीलिए सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, इससे एल्कीन नहीं बनेगा। Treating vicinal dihalides with zinc metal, तो ये दोस्तों आपका का ये भी गलत हो जाएगा।
अगर आप इसको ले C S two C S two C L C L, अगर आप इसको जेड एन से रिएक्ट करवाते हैं तो Z N C L two यहाँ से निकल जाता है और यहाँ पर दोस्तों आपका एक एल्कीन बनकर सामने आता है। तो ये डी से भी आप बना सकते हैं एल्कीन, सिर्फ सी से ही आप नहीं बना सकते। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है find the current sequence of bond enthalpy of C X bond among the following. तो NEET 2021 का ये क्वेश्चन है। तो दोस्तों सी एक्स बॉन्ड जो है वो आप जानते होंगे कि जो आई जो है वो बहुत बहुत अच्छा लीविंग ग्रुप होता है, मतलब वो निकलना चाहता है। तो एफ तो एफ जो है दोस्तों उतना अच्छा लीविंग ग्रुप नहीं है, मतलब उसका जो बॉन्ड है वो स्ट्रॉन्ग है। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, F C L B R I. तो आपको ये ध्यान में रखना है C S three F, C S three C L, C S three B R और सी एस थ्री आई में ये आपका ऑर्डर हो, होता है। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the the major product formed in the dehydrogen de dehydrohalogenation reaction of two bromopentane is pent two ene, the product formation is based on. तो, तो दोस्तों हमने बनाया है टू ब्रोमोपेंटेन से पेंट टू इन। तो मान मान लीजिए ये आपका टू ब्रोमोपेंटेन है, इससे हम हमने दोस्तों पेंट टू इन बना दिया। तो इसमें क्या हुआ होगा दोस्तों, इसमें एच बी आर आपका जो है वो एलिमिनेट हो गया होगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपका स्टेबल एल्कीन आपका बनकर आया है, क्योंकि दोस्तों ऐसा भी हो सकता था कि ये सी एच टू है तो यहाँ से एच बी आर निकले और यहाँ पर बने तो वो हॉफमैन प्रोडक्ट बनता है। यहाँ पर दोस्तों स्टेबल एल्कीन आपका बनकर आया है। तो ये दोस्तों सेटजिफ रूल को फॉलो कर रहा है, जो स्टेबल एल्कीन बनता है उसको बनाओ, ये आपका सेटजिफ रूल कहता है। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, a compound that does not undergo S N one reaction with O H minus is. तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो वन डिग्री एल्केन जो होते हैं वो जो एल्काइल हैलाइड जो होते हैं वो दोस्तों आपके एस एन वन रिएक्शन नहीं करते हैं। तो दोस्तों एस एन वन में हमको वन डिग्री ढूंढना है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखें तो यहाँ ये दोस्तों आपका वन डिग्री है। यहाँ पर दोस्तों वन डिग्री की उतनी बात नहीं होती, स्टेबल आपका कार्बोकेटाइन अगर है तब एस एन वन होता है। यहाँ पर दो, दोस्तों अगर आप यहाँ पॉजिटिव चार्ज डालेंगे तो ये एक बहुत अच्छा बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन आपका बन जाएगा, क्योंकि ये आपका जो है पॉजिटिव चार्ज जो है वो आपका वो पूरी रिंग में घूमते रहेगा, इसीलिए ये आपका स्टेबल है। ये तो आपका दोस्तों वन डिग्री है और ये बेंजाइलिक भी नहीं है, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो ये तो दोस्तों आपका थ्री डिग्री है और ये तो दोस्तों आपका एलाइलिक कार्बोकेटाइन है, तो ये भी स्टेबल है। आपको सबसे लीस्ट स्टेबल ढूंढना है एस एन टू के लिए, एस एन वन ये नहीं करेगा। अगला क्वेश्चन है NEET 2019 का ये क्वेश्चन है, among the following which hydrolysis reaction occurs at very slow rate. तो दोस्तों C L C S three O N A C S three. तो दोस्तों आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि जो अराइल हैलाइड है, कि जैसे बेंजीन के साथ दोस्तों आपका कुछ लगा हुआ है, मान लीजिए ये बेंजीन है, तो इसके साथ अगर लगा हुआ है तो ये जो है दोस्तों सी एल हटता नहीं है, क्योंकि यहाँ पर क्या है दोस्तों, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाता है, तो ये रिएक्शन दोस्तों बहुत ही स्लो रेट पर होगा या फिर होगा ही नहीं आप कह सकते हैं। तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आज का था ये वीडियो, अगर आपको अच्छा लगा तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और दोस्तों बायोलॉजी की डेली एमसीक्यूज प्रैक्टिस के लिए आप हमारे कम्युनिटी पोस्ट को विजिट कर सकते हैं। Thanks for watching, keep learning. आगे के वीडियोज़ आप आगे की प्लेलिस्ट से देख सकते हैं।